Everyone, welcome back to our channel Bioverse the universe of biology. I hope आप सब बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे और आज हम डिस्कस करेंगे कि जो अभी regional institute of education ने अपने बीएड के लिए एप्लीकेशन फॉर्म को डिस्क्लोज़ किया है, तो अगर आप वहाँ पर एप्लीकेशन करना चाहते हैं तो आपके लिए कौन-कौन सी ज़रूरी बातें हैं जो आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। तो आज हम उन्हीं चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर कर नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, जिससे हर एक नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए बहुत ही क्विक मैसेजिंग और अच्छे-अच्छे पीडीएफ्स के लिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले सबके मन में यही ख्याल आता है कि अगर बीएड तो हम कहीं से भी कर सकते हैं, तो regional institute of education से करने से हमें क्या मतलब फ़ायदा है, क्यों हम यहाँ से करें। क्योंकि एक तो पहली बात ये अक्सर लोकेशन आपके घर से बहुत दूर रहता है और पूरे इंडिया में बस ये आठ ही इंस्टीट्यूशन है, ठीक है। तो काफ़ी टफ कंपटीशन रहता है। तो सबके मन में ये ख्याल आता है कि यहाँ क्यों की जाए। तो ये जो अ, मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ ये बहुत ही ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है और RIE के वेबसाइट पर जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन का सेक्शन होता है, जिसे खुद RIE वाले ही रिप्लाई करते हैं, ठीक है, तो ये वहाँ से ये इन्फॉर्मेशन ली गई है। तो ये इन्फॉर्मेशन हंड्रेड परसेंट वैलिड है। तो अब चलिए देखते हैं कि कैसे कैसे हम इन चीज़ों को समझते हैं कि यहाँ से बीएड क्यों करना चाहिए। तो सबसे पहले देखिए जो RIE है, यहाँ पर आपको जो है हंड्रेड परसेंट स्टूडेंट्स को यहाँ पर प्लेसमेंट मिलता है। मतलब अगर आप यहाँ से करते हैं तो हंड्रेड परसेंट चांस है कि आपको कहीं ना कहीं पर ये लोग प्लेस कर देंगे, ठीक है। आप ईमानदारी से अपनी पढ़ाई करिए और आपको प्लेसमेंट यहाँ पर मिल जाएगी। और अगर आप प्लेसमेंट नहीं लेना चाहते हैं तो आप हायर स्टडीज़ के लिए भी जा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट है। मतलब कि जैसे आपने अपनी डिग्री कंप्लीट की, आपको ये कहीं ना कहीं इंस्टीट्यूट में, किसी ना किसी इंस्टीट्यूट में ये जो है अपॉर्चुनिटी दे देंगे। बहुत जगह पे ऐसा भी होता है कि जैसे KVS है तो वहाँ पर कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे आपकी नौकरी लगवा देंगे, मतलब ये परमानेंट जॉब नहीं रहेगी, लेकिन हाँ आपको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये KVS में जॉब लगवा सकते हैं। तो ये भी चीज़ें हैं। बहुत सारे अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूशन में ये लोग जो है प्लेसमेंट करवाते हैं अपने बच्चों की, तो ये बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे रेसिडेंशियल है, मतलब कि आपको हॉस्टल भी मिलेगा पूरा, और साथ ही साथ आपको स्कॉलरशिप भी यहाँ पर प्रोवाइड की जा सकती है, ठीक है। फिफ्टी परसेंट स्टूडेंट्स तक को स्कॉलरशिप दी जाती है, जो भी आप एलिजिबिलिटी होती है स्कॉलरशिप की उसके हिसाब से आपको स्कॉलरशिप प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। तो ये बेनिफिट्स हो गए आपके रीजनल इंस्टीट्यूट में पढ़ने के, क्योंकि हम सबको नौकरी चाहिए और ये लोग प्लेसमेंट करवा रहे हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं।
अब ये देखना होगा हमें कि कौन से RIE में कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं, क्योंकि वैरायटीज़ ऑफ कोर्सेज हैं यहाँ पर, तो सारे कोर्सेज हर एक RIE में नहीं अवेलेबल हैं। तो आपको जब ये चीज़ें पता रहेंगी तो आप जब अगर मान लीजिए प्रेफरेंस भरना होगा तो आप इसको ध्यान में रखते हुए देखिएगा कि आपको कहाँ का डालना है, ठीक है। तो देखिए जो BSc B Ed या B A B Ed है, four integrated, four year integrated course, ये भुवनेश्वर और मैसूरू दोनों में होता है। मतलब B S C plus B Ed और B A plus B Ed, ये आपका भुवनेश्वर और मैसूरू ये दोनों जगह पे होता है। फिर MSc एड, जिसमें कि B S C, M S C और बी एड आएगा, वो सिक्स ईयर इंटीग्रेटेड कोर्स है, ये सिर्फ RIE मैसूरू में होता है, सिर्फ, ठीक है। और जो दो ईयर का बी एड है ये सभी RIE में होता है। B Ed plus M Ed जो थ्री ईयर का कोर्स है ये सिर्फ RIE भोपाल में होता है, और सिर्फ एम एड जो है ये सारे RIE में होता है, सिर्फ N E R I E Shillong में नहीं होता है, ठीक है। तो ये आपका हो गया कि कौन-कौन से कोर्सेज कहाँ-कहाँ होते हैं। अब देखिए ये यहाँ पर है कि हम कैसे RIE को ज्वाइन कर सकते हैं। तो जैसे अभी एप्लीकेशन फॉर्म आया है तो आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करेंगे। यहाँ पर जनरल की जो है एग्जामिनेशन, जो एप्लीकेशन फ़ी है वो ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ है जनरल और ओबीसी की, और एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट की सिक्स हंड्रेड रुपीज़ है, ठीक है। तो ये हो गया आपका एप्लीकेशन। उसके बाद में आप एग्ज़ाम देंगे और यहाँ पर आपको एक CEE रैंक अलॉट की जाएगी। जैसे जेई की रैंक होती है, नीट की रैंक होती है, ठीक उसी तरह से आपको यहाँ पर CEE की रैंक जो है दी जाएगी। अब देखिए ये तो आपका फर्स्ट स्टेप हो गया। अब देखिए जो सेकंड स्टेप है वहाँ पर एक रैंक लिस्ट बनाई जाएगी, ठीक है। उसके बाद रैंक लिस्ट में देखिए वेटेज आपको ध्यान देना है कि सिक्सटी परसेंट वेटेज दी जाएगी आपके CEE की परफॉर्मेंस को, मतलब जो आप एंट्रेंस में परफॉर्म कर रहे हैं उसके नंबर का साठ प्रतिशत यहाँ पर लिया जाएगा। बाकी का जो चालीस प्रतिशत है वो कहाँ से लिया जाएगा, जो आपकी क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन है। मतलब अगर आपने लेवल वन के लिए अप्लाई किया है तो आपके ट्वेल्थ के मार्क्स, लेवल टू के लिए अप्लाई किया है तो आपके ग्रेजुएशन के मार्क्स, ठीक है, और लेवल थ्री के लिए अप्लाई किया तो आपके पीजी के मार्क्स, फोर्टी परसेंट जो वेटेज है वो यहाँ से लिया जाएगा। और यहाँ से लेने के बाद आपका रैंक लिस्ट जनरेट होगा। रैंक लिस्ट जनरेट होने के बाद हर एक RI अपना लिस्ट बनाएगा जिसमें कि सेलेक्टेड कैंडिडेट की लिस्ट होगी और साथ ही साथ वेटिंग लिस्ट होगी, ठीक है। जितनी सीट्स अवेलेबल होंगी उस हिसाब से ये लोग कैटेगरी वाइज यहाँ पर लिस्ट जनरेट करेंगे और फिर आपको वहाँ पर एडमिशन लेना होगा। तो ये पूरी क्राइटेरिया हो गई कि किस प्रकार से वहाँ पर एडमिशन मिल सकता है। अब देखिए यहाँ पर एक सवाल आएगा कि अगर आप ट्वेल्थ में हैं या फिर यूजी में हैं, आपका जो है फाइनल रिजल्ट जो है अभी तक आया ही नहीं है, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको जो CEE का रिज़ल्ट है उसके आने से पहले आपको अपना रिजल्ट यहाँ पर अपडेट कर देना है, मतलब कि अपना डॉक्यूमेंट जो है वो अपडेट कर देना है। अगर आप अभी एप्लीकेशन के टाइम पे नहीं कर पा रहे हैं कोई बात नहीं, लेकिन आपका जो रिज़ल्ट है सीई का, इसके आने से पहले तक आपका रिज़ल्ट आ जाना चाहिए, ठीक है। अगर ऐसा नहीं होता है तो आपको रैंक जनरेशन के लिए कंसीडर नहीं किया जाएगा, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अब एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर पैसे बचाने वाली बात, तो आप सिंगल एग्ज़ाम फ़ी पेमेंट, मतलब आप बारह सौ रुपये अगर दे रहे हैं तो आप यहाँ पर मल्टीपल कोर्सेज में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। मतलब अगर आप बीएससी बीएड में अप्लाई करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं एक ही साथ, सिर्फ बीएड में अप्लाई करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। आपको सिर्फ एक ही बार फ़ीस पे करना रहेगा, ठीक है। आप अपनी एलिजिबिलिटी के हिसाब से एक बार फ़ीस पे करिए और मल्टीपल जो है कोर्सेज में आप इनरोल मतलब अप्लाई कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं कि एग्ज़ाम पैटर्न क्या क्या रहेगा, ठीक है। तो ये लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी फर्स्ट पार्ट रहेगा, इंग्लिश की लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी, सेकंड है टीचिंग एप्टीट्यूड और थर्ड है रीजनिंग एबिलिटी। मेन यही तीनों सब्जेक्ट रहेंगे और तीनों लेवल्स के लिए अलग-अलग लेवल पे पूछा जाएगा, ठीक है। तो लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी से नंबर ऑफ क्वेश्चन ट्वेंटी रहेंगे और टोटल मार्क्स फोर्टी रहेगा, मतलब वन मार्क, मतलब वन क्वेश्चन जो है is equal to two marks यहाँ पर, ठीक है। ऐसे ही टीचिंग एबिलिटी के लिए आपका थर्टी नंबर ऑफ क्वेश्चंस रहेंगे और सिक्सटी टोटल मार्क्स रहेंगे। इसी तरह से रीजनिंग एबिलिटी के लिए भी थर्टी क्वेश्चंस और सिक्सटी मार्क्स, तो टोटल क्वेश्चन यहाँ पर आपके एट्टी रहेंगे और वन सिक्सटी मार्क्स का पूरा क्वेश्चन पेपर रहेगा। टाइमिंग आपकी दो घंटे की रहेगी, नौ बजे से लेके ग्यारह बजे तक, और एग्जाम डेट हमें पता है दो जुलाई है, ठीक है, दो जुलाई दो हज़ार तेईस। तो ये हमारा हो गया कुछ एग्जाम पैटर्न के बारे में। अब देखिए यहाँ पर किसी ने पूछा है कि क्या सारे लेवल्स के लिए पेपर सेम रहेंगे, तो इन्होंने बताया है कि पेपर जो होंगे वो कम्प्लीटली डिफरेंट रहेंगे हर एक कोर्स के लिए, मतलब जैसे लेवल जो है वो अलग-अलग रहेगा। जैसे B A B Ed, B S C B Ed और एम एस सी एड के लिए पेपर जो है वो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड बेस्ड रहेगा। सब्जेक्ट तो वही रहेंगे कि इंग्लिश प्रोफिशिएंसी, रीजनिंग और एबिलिटी जो है आपकी टीचिंग एबिलिटी, लेकिन उसका लेवल अलग-अलग रहेगा, ठीक है। तो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का पूछेगा B S C B Ed, B A B Ed और एम एस सी एड के लिए, सिर्फ बी एड के लिए ग्रेजुएशन लेवल का पूछेगा और एम एड के लिए आपका पोस्ट ग्रेजुएशन के लेवल का पूछेगा। तो इस हिसाब से क्वेश्चन का जो मतलब पूछने का लेवल है वो बहुत डीप होता जाएगा, एक एक लेवल अप होते हुए, ठीक है। तो पेपर्स बिल्कुल सेम नहीं है। यहाँ पर इनके वेबसाइट पर जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी पड़े हैं, ये क्वेश्चंस मैंने टेलीग्राम ग्रुप पे डाल दिया है, आप वहाँ से जाकर चेक कर लीजिएगा, ठीक है। और वहाँ से आपको एक बहुत ही अच्छा आइडिया लग जाएगा कि आपको पढ़ना किस तरीके से, से है, ठीक है।
अब थोड़ा सा रिजर्वेशन के बारे में देख लेते हैं। एससी को यहाँ पर 15 परसेंट का रिजर्वेशन है, एसटी को 7.5 परसेंट का, ओबीसी को 27 परसेंट का और पर्सन विद डिसेबिलिटी को 5 परसेंट का और ईडब्ल्यूएस को यहाँ पर 10 परसेंट का रिजर्वेशन है। यहाँ पर एक सवाल अक्सर रहता है स्टूडेंट्स का कि अगर मैं किसी और जगह पे रहता हूँ तो क्या मैं कहीं और का सेंटर चूज़ कर सकता हूँ? मतलब आपने जो स्टेट अपना भरा हुआ है एक एप्लीकेशन फॉर्म में, आप उसके अलावा कहीं और एग्जामिनेशन सेंटर चूज़ कर सकते हैं? तो जी हाँ, आप बिल्कुल चूज़ कर सकते हैं। आप इनकी जो लिस्ट दी गई है उस सिटी में से कहीं पर भी चूज़ कर सकते हैं। अगर वहाँ पर सीट अवेलेबल रहेगी तो आपको बिल्कुल वो प्रोवाइड की जाएगी। एक इंपॉर्टेंट बात आपको ये भी समझनी पड़ेगी, जैसे उत्तर प्रदेश से अगर आप हैं, ठीक है, तो आपको आर आई अजमेर में मिलने का चांस है, ठीक है। यहाँ पर एक फिक्स्ड होता है कि कौन से स्टेट या कौन से डोमिसाइल में आपको फाइनली एडमिशन मिलेगा, ठीक है। तो इस हिसाब से आप अपना ये जो है स्टेट और चेक कर सकते हैं। मैंने video का जो पीडीएफ है वो भी टेलीग्राम ग्रुप पर सेंड कर दिया, आप वहाँ से जाकर चेक कर लीजिएगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी। अब चलते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ पे और उसी के साथ इस video को यहाँ पर हम एंड भी करेंगे। ये सेंटर की लिस्ट है, ठीक है, ये सेंटर की लिस्ट है, इसे भी मैंने टेलीग्राम ग्रुप पर सेंड कर दिया है, वहाँ से जाकर चेक कर लीजिए आपकी कौन से स्टेट में किस सिटी में आपका सेंटर हो सकता है। जैसे कि यहाँ पर वेरियस लिस्ट दिए गए हैं, कौन से स्टेट का सेंटर कहाँ बनाया गया। तो यहाँ पे ये आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश में इलाहाबाद है और ये लखनऊ है, ठीक है। तो सेंटर्स थोड़े लिमिटेड है, इसलिए आप ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पर पूरी लिस्ट मैंने टेलीग्राम ग्रुप पे डाल दी है, प्लीज़ वहाँ से आप चेकआउट कर लीजिए। टोटल थर्टी सिक्स सेंटर्स ही हैं यहाँ पर, तो थोड़ी लिमिटेड है, इसलिए आप जल्दी से जल्दी फॉर्म भरिए जिससे आपको अपना मनचाहा सेंटर यहाँ पर मिल जाए, ठीक है। तो I hope आपको video समझ में आई होगी, अच्छी लगी होगी। कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पूछिए और तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। Thank you very much.